हेलो फ्रेंड्स, Competition Chauk में आपका स्वागत है। हम अपनी Current Affairs की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज पार्ट टू देखेंगे। इससे पहले पार्ट वन में चालीस प्रश्न देख चुके हैं, तो बिना समय गंवाए चलते हैं हम प्रश्नों पे। पहला प्रश्न है, पटना उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो न्यायमूर्ति संजय करोल है। वहीं दूसरा प्रश्न, गुजरात के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? भूपेंद्र पटेल। थर्ड है, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद की महिला वनडे रैंकिंग में शीर्ष स्थान पर कौन काबिज है वर्तमान में? तो एक तो भारतीय महिला खिलाड़ी मिताली राज जो कि कैप्टन है, और दूसरा है लिजेल ली जो कि दक्षिण अफ्रीका की हैं। चौथा क्वेश्चन है, लसित मलिंगा ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास ले लिया है, वे किस देश से हैं? तो श्रीलंका से हैं। वहीं यूएस ओपन पुरुष एकल में जीत दर्ज किसने किए हैं? तो मेदवेदेव ने किए हैं। दुबई से गोल्डन वीज़ा प्राप्त करने वाले भारतीय तो बोनी कपूर, जिन्हें हाल ही में दिया गया गोल्डन वीज़ा। उसके बाद शाहरुख खान, संजय दत्त, सुनील शेट्टी, मोहनलाल आदि को पहले से गोल्डन वीज़ा दुबई से प्राप्त है। हम चलते हैं अगले प्रश्न पे। केंद्रीय इस्पात मंत्री बिहार के कौन है? तो आरसीपी सिंह है। यूएस ओपन ग्रैंड स्लैम महिला एकल खिताब में जीत दर्ज की है एमा राडुकानु। तो यूएस ओपन ग्रैंड स्लैम महिला एकल खिताब में जीत जो है दर्ज एमा राडुकानु ने किए हैं। मैं एमा राडुकानु की तस्वीर आपको एक झलक दिखा देता हूँ। यहीं पे एमा यूएस ओपन की नई मलिका, ये ब्रिटिश खिलाड़ी हैं एमा, इन्होंने ही यूएस ओपन में खिताब जीत हासिल की है। तो जीत एक ऐसा अनुभव है जिसे जीना हर कोई चाहता है। यह एक ऐसी संपत्ति है जिसके मिलते ही लोग का नज़रिया, हर लोगों का नज़रिया आपके प्रति बदल जाता है। आप अथाह सम्मान के मालिक बन जाते हैं जिसके आप हकदार होते भी हैं, क्योंकि इस जीत को पाने के लिए आपने अपने भोग विलासिता से दुश्मनी ठान ली थी। हाँ, लेकिन आपकी जीत सही रास्ते पे हो तभी आप सम्मान के अधिकारी बन पाते हैं। मुझे लगता है एक बार यूएस ग्रैंड स्लैम विजेता एमा राडुकानु का इंटरव्यू आपको देखना चाहिए। इसमें आप जीत के बाद होने वाले एहसास को महसूस कर सकते हैं, साथ ही उनसे सीख भी सकते हैं कि उपलब्धि हासिल करने के बाद भी हमें सरल व संयमित रहना चाहिए। मैं एमा राडुकानु के इंटरव्यू वीडियो का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूँ, आप एक बार ज़रूर जाकर देखें और यहाँ हमें कमेंट में आकर के उनके इंटरव्यू आपको कैसा लगा आकर के कमेंट करें। तो चलते हैं अब अगले प्रश्न पे। पहले देख लेते हैं एमा राडुकानु जो ब्रिटेन के हैं, अट्ठारह साल की हैं। इनके प्रतिद्वंदी जो थी वो लेला फर्नांडिस थी, वो कनाडा के हैं और उन्नीस साल के हुए हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, पशुपतिनाथ मंदिर कहाँ है? तो नेपाल में है। बिहार पर्यटन मंत्री कौन है? नारायण प्रसाद हैं। वहीं बिहार राज्य योजना परिषद के उपाध्यक्ष कौन बने हैं? तो विजेंद्र प्रसाद यादव बने हैं।
बिहार राज्य निर्वाचन आयुक्त कौन है? डॉक्टर दीपक प्रसाद। श्रम संसाधन मंत्री बिहार कौन है? जीवेश कुमार है। वहीं बिहार जल संसाधन मंत्री संजय झा हैं। उसके बाद पंद्रह नंबर में बिहार समाज कल्याण मंत्री कौन है? मदन साहनी है। सोलह नंबर में बिहार उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन है। बिहार स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे। पर्युषण महापर्व किस धर्म से जुड़ा है? तो ये जैन धर्म से जुड़ा है। नेक्स्ट पे हम चलते हैं। इजराइल में होने वाले अंतर्राष्ट्रीय स्केटिंग प्रतियोगिता के लिए भारतीय राष्ट्रीय टीम के कोच बनाए गए हैं कौन? सौरभ कुमार। नेक्स्ट है, बीएसएफ के नए महानिदेशक नियुक्त हुए हैं पंकज कुमार। आईटीबीपी के प्रमुख नियुक्त हुए हैं संजय अरोड़ा। बाईस नंबर में पुलिस अनुसंधान एवं विकास ब्यूरो के प्रमुख कौन है? बालाजी श्रीवास्तव। उत्तराखंड राज्य कला, पर्यटन और संस्कृति के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? पवनदीप हैं। उत्तराखंड के सीएम पुष्कर सिंह हैं। केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया हैं। वहीं छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, भारतीय वायुसेना के चिनुक हेलीकॉप्टर की इमरजेंसी लैंडिंग हाल ही में अगस्त 2021 में कहाँ करानी पड़ी थी? तो बिहार के मानिकपुर गांव के हाई स्कूल के निकट मैदान में किया गया था, जो कि बक्सर जिला में पड़ता है, प्रखंड राजपुर है और थाना धनसोई है, जिसमें आपको गांव का नाम सिर्फ याद करना। चलते हैं हम अगले प्रश्न पे। केंद्रीय खाद्य सार्वजनिक वितरण और कपड़ा मंत्री पीयूष गोयल हैं। बिहार राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के नए अध्यक्ष कौन हैं? तो डॉक्टर उदयकांत मिश्र। बिहार भवन निर्माण मंत्री डॉक्टर अशोक चौधरी। बिहार जल संसाधन एवं सूचना जनसंपर्क मंत्री संजय कुमार झा। वहीं Laureus World Sports Woman of Year किसे चुना गया? तो साराह को। हाल ही में भारत के किस पड़ोसी देश ने अपनी संसद को भंग कर दिया है? तो नेपाल ने। ला लीगा टाइटल 2020-21 का खिताब जीता है किसने? एटलेटिको मैड्रिड ने। जल दिवस 22 मार्च को, पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल को, जैव विविधता दिवस 22 मई को। एकदम एक एक मंथ के अंतराल पे ये तीनों है, इसलिए मैंने इन तीनों प्रश्नों को एक साथ दे दिया ताकि याद करने में आसानी हो। जैसे देख सकते हैं, जल दिवस, जल पहले बारिश हुई तो 22 मार्च को पहले आया, फिर बारिश होने के बाद जल कहाँ गिरी? पृथ्वी पे गिरी, तो पृथ्वी दूसरा नंबर में आया 22 मार्च के बाद, अगला मंथ 22 अप्रैल को। फिर उसके बाद पृथ्वी से ही जैव विविधता सारा उत्पन्न हुआ, तो ये उसके बाद आया 22 मई को। इसे इसी तरह से हम लगातार याद कर सकते हैं, 22 मार्च जल दिवस, पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल, फिर जैव विविधता दिवस बाईस मई, सॉरी बाईस मई। तो आज के लिए इतना, हम फिर मिलेंगे नए प्रश्न के साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।